पंडित नहरू ने मतलब अपनी लाइफ दे दी लाइफ दे दी हिंदुस्तान के लिए सालों जेल में रहे अमिचा जी को शाहिद हिस्ट्री नहीं मालूम वो तो मैं एक्सपेक्टी नहीं कर सकता हूँ कि उनको हिस्ट्री मालूम वो तो हिस्ट्री को रिराइट करते रहते हैं यह पूरा का पूरा डिस्ट्रैक करने का है बेसिक इशू जाती जन गड़ना और जो भागिदारी है इस देश की जो धन देश का है वो किसके हातों में जा रहा है यह में इशू है और इस इशू को यह लोग डिसकस नहीं करना चाते इससे डड़ते हैं, इसudsोसे भागते हैं, मगर यह इशु को हम आगे ले जाएंगे और जो गरीब लोगों का हाथ है, वह हमएंको दिलवाएंगे। हमारा भी ओपी सी था, इनोंने ओपी सी दिया. टीक है? वो इशु नहीं है. सवाल यह है कि स्ट्रक्चर के अंदर कितनी भागिदारी है प्रधान मंत्री OBC हैं मगर सरकार को 90 अपसर चलाते हैं 90 अपसर में से 3 OBC हैं और जो OBC हैं उनका कोने में ओफिस है तो मेरा पॉइंट है कि सरकार का सिस्टम हमारा इंस्टिटूशनल सिस्टम जो है पूरा उसमें OBC की कितनी भागिदारी है दलितों की कितनी भागिदारी है आदिवासियों की कितनी भागिदारी है यह हिंदुस्तान के सामने में सवाल है और यह मुझे बोलने दीजे आप से सवाल पोचा तो बोलने दीजे यह में में इशू है और 24 गंटा यह डिस्ट्रैक करने के लिए कभी जवाला नहरू के बारे में बोलेंगे कभी किसी और के बारे में बोलेंगे बात भागीदारी की है थैंक यू